नमस्कार दोस्तों, मैं रूपेश कुमार आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल bolbulbul। आज हम टेक्निकल वीडियो में एक ट्रांसफार्मर का मेंटेनेंस कैसे किया जाता है, ट्रांसफार्मर का क्या-क्या सब पार्ट्स है, उसके बारे में हम विस्तार से चर्चा करेंगे। transformer maintenance का क्या प्रोसीजर होता है, क्या प्रोसीजर फॉलो करना पड़ता है, इसके बारे में हम विस्तार से चर्चा करेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये बहुत बड़ा ट्रांसफार्मर है। ये ट्रांसफार्मर का रेटिंग के बारे में भी हम चर्चा करेंगे और transformer maintenance में क्या-क्या सब मेंटेनेंस किया जाता है, कौन सा पार्ट को क्या-क्या कहा जाता है, सब आप आज हम विस्तार से चर्चा करेंगे। तो जल्दी से आप हमारा पेज को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप यूट्यूब में देख रहे हैं तो जल्दी से जल्दी हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आगे जो आने वाला सब वीडियो है आप आसानी से देख सकते हैं। इस चैनल में हम टेक्निकल वीडियो के साथ-साथ और भी कुछ मज़ेदार वीडियो भी हम ला रहे हैं, उसको भी आप, आप देखिए। तो पहले ट्रांसफार्मर में आज क्या पहले हम चेक करेंगे, transformer maintenance में उसका एक चेकलिस्ट बनाएंगे। तो पहले ट्रांसफार्मर को क्लीन करना पड़ेगा, उसका LB side, HP side, cable box, marshalling box को सब क्लीन करना पड़ेगा। उसका टाइटनेस चेक करना पड़ेगा, LB side, HP side termination का। थर्ड जो पॉइंट आएगा वो आएगा मार्शलिंग बॉक्स का जितना सारा कंट्रोल केबल है सबका टाइटनेस चेक करना पड़ेगा। फोर्थ जो पॉइंट है वो है ट्रांसफार्मर से ऑयल लीकेज हो रहा है कि नहीं। हो सकता है बॉडी में कहीं से लीकेज हो रहा हो या उसका एलबी साइड या एचबी टर्मिनल से भी लीकेज हो सकता है, उसको चेक करेंगे। कंजर्वेटर टैंक का ऑयल लेवल कितना है उसको चेक करेंगे। अगर ऑयल कम, कम हो गया है तो उसको हम टॉप अप करेंगे। Silicagel चेक करेंगे, ख़राब हो गया तो उसको रिप्लेस करेंगे। उसका ऑयल टेम्परेचर और WTI उसको भी चेक करेंगे। MOG oil level alarm कितना आ रहा है उसको देखेंगे। ऑयल का BDV वैल्यू क्या है चेक करेंगे और फाइनली हम उसको मेजर करेंगे, इंसुलेशन वैल्यू उसका मेजर करेंगे। लेकिन ये सब काम करने से पहले आपको इंश्योर करना पड़ेगा कि इसका जो वोल्टेज है वोल्टेज नहीं आना चाहिए, मतलब प्रॉपर शटडाउन प्रोसीजर फॉलो हुआ है कि नहीं वो आपको देखना पड़ेगा। तो हम लोग क्या करेंगे, हमारा, हमारे साइड से एलबी साइड से हम इसको चेक कर सकते हैं, पता कर सकते हैं कि ये कंप्लीट शटडाउन हुआ है कि नहीं। आपका तो जो इंचार्ज होंगे, इंजीनियर होंगे, वो तो लाएंगे आपके लिए, शटडाउन लेके आएंगे, पेपर लेके आएंगे, लेकिन आप अपना सब स्टेशन से ही पता लगा सकते हैं। जैसे कि ये देखिए लाइन पीटी में, ये देखिए केबी मीटर है, ये से 6.6 केबी का केबी मीटर है। जैसा कि आप देख रहे हैं ये जीरो दिखा रहा है। अगर हम ये स्विच को घुमाएंगे, वोल्ट मीटर स्विच को, देखिए तीनों साइड से घुमा लिया, लेकिन ये जीरो दिखा रहा है। इसका मतलब है कि ये पूरी तरह से शटडाउन हो गया है, यानी अपस्ट्रीम से कोई भी इस वोल्टेज ट्रांसफार्मर को नहीं आ रहा है और ट्रांसफार्मर हमारा LT साइड से कोई भी सप्लाई ट्रांसफार्मर को नहीं जा रहा है। दोनों साइड से आपको ऑफ करना पड़ेगा, मतलब एचबी साइड से और एलबी साइड से, हाई वोल्टेज साइड से, लो वोल्टेज साइड से, प्राइमरी सेकेंडरी दोनों साइड आपका आइसोलेशन होना चाहिए। उसके बाद ट्रांसफार्मर के पास आइए, वहाँ पे देखिए अगर इमरजेंसी स्टॉप होगा तो पहले इमरजेंसी स्टॉप का दबाइए और फिर ट्रांसफार्मर को आप पहले ब्लोइंग करना शुरू कीजिए। ये करने के बाद देखिए पहले हम देखते हैं ट्रांसफार्मर का पार्ट्स क्या क्या है। एक्सट्रीम लेफ्ट में देखिए ये वाला एनजीआर लिखा गया है, देखिए न्यूट्रल ग्राउंड रेजिस्टेंस इसको कहा जाता है। तो न्यूट्रल को हम ग्राउंड करते हैं ट्रांसफार्मर का, तो ये हो गया उसका एनजीआर। ये इमरजेंसी स्टॉप, तो ये देखिए इसका एनजीआर का जो न्यूट्रल है, न्यूट्रल पॉइंट है उधर से आया, आया है। और ये देखिए सब रेडिएटर, और ये देखिए ऊपर में देखिए कंजर्वेटर टैंक, कंजर्वेटर टैंक देखिए बहुत बड़ा टैंक है। तो टैंक में आपका MOG जो है वो गज होगा और ऑयल गज होगा, मैग्नेटिक ऑयल गज। ये दोनों देखिए जो दिखाई दे रहा है, मीटर दिखाई दे रहा है, वो एक लेफ्ट साइड वाला है वाइंडिंग टेम्परेचर का और राइट साइड वाला है ऑयल टेम्परेचर का। WTI OTI इसको कहते हैं। और इसका जो रेड देखिए, रेड दो आरो मार के रेड वाला, उसको क्या कहेंगे एक अलार्म, दूसरा वाला कहेंगे ट्रिप। यानी 80 पे अलार्म आएगा, 90 हो जाएगा तो ये ट्रिप कर देगा ट्रांसफार्मर को। ये है WTI का सेटिंग। और OTI का सेटिंग भी उसी सेम तरीके से किया गया है, उसका भी अलार्म है, ट्रिप है। देखिए ऑयल टेम्परेचर अलार्म आएगा 75 में, ट्रिप हो जाएगा 85 डिग्री सेल्सियस जब आएगा तो ट्रिप हो जाएगा, पूरा ट्रांसफार्मर को ट्रिप कर देगा। तो मेनली ये ट्रांसफार्मर का प्रोटेक्शन के लिए ये दोनों रखा गया है, OTI और WTI। और उसके नीचे ये देखिए मार्शलिंग बॉक्स है, यानी जितना सारा कंट्रोल वायरिंग हुआ है सब यहाँ ये मार्शलिंग बॉक्स में वायरिंग हुआ है। फिर उसके साइड में आ गया देखिए ये Silicagel, Silicagel देखिए ब्रीदर है। Silicagel का देखिए ब्लू दिखाई दे रहा है, मतलब Silicagel का कंडीशन सही है। अगर ये पिंक कलर का दिखाई देगा तो आप इसको तुरंत रिप्लेस करना पड़ेगा इसको। जनरली जब मॉइस्चर कंटेंट हो जाता है तो पिंक कलर का हो जाता है, पिंक हो गया मतलब मॉइस्चर कंटेंट हो गया, उसको आपको रिप्लेस करना पड़ेगा। फिर कंजर्वेटर टैंक में एक साइड में MOG होता है, दूसरे साइड में ऑयल इंडिकेटर रहता है। जैसा यहाँ पे देखिए कंजर्वेटर टैंक में लंबा लाइन दिखा रहा है, वो है ऑयल इंडिकेटर। आप यहाँ से ही पता लगा सकते हैं ऑयल का लेवल कितना है।
अभी हम आ गए हैं ट्रांसफार्मर का एच बी साइड की तरफ आ गए हैं। देखिए ये है ट्रांसफार्मर का H B side, 11 K V side लगा गया है, यानी प्राइमरी साइड है ये, और एल बी साइड यानी सेकेंडरी साइड। प्राइमरी 11 के वी का, सेकेंडरी है 6.6 के वी। दोस्तों देखिए ट्रांसफार्मर को ब्लोइंग करना हमने शुरू कर दिया है। क्लीन करने का सबसे आसान तरीका है ब्लोइंग करना। आप चाहे तो वैक्यूम क्लीनर का भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि ब्लो, ब्लोअर का यूज करने से एनवायरनमेंट में ज़्यादा डस्ट जाएगा, लेकिन आप वैक्यूम क्लीनर यूज करेंगे तो इतना डस्ट नहीं जाएगा, सब वैक्यूम क्लीनर खींच ले जाएगा। तो ब्लोइंग करने के बाद हम क्या करेंगे, इसको फिर हम कटन वेस्ट से इसको क्लीन कर देंगे पूरा। और ये देखिए इस ट्रांसफार्मर का रेटिंग देखिए क्या है, इसका रेटिंग स्टैंडर्ड देखिए इसका 3150 के वी का रेटेड है transformer. 11 K V primary side, secondary side है 6900। और इसकी हाई वोल्टेज साइड देखिए 165.4 एम्पियर, लो वोल्टेज साइड है 263.6 एम्पियर। यानी प्राइमरी साइड में ज़्यादा वोल्टेज है इसीलिए करंट कम हो गया, सेकेंडरी साइड में वोल्टेज कम है करंट ज़्यादा हो गया। और इसका वेक्टर ग्रुप देखिए D Y D Y N eleven, type of cooling ये इंपॉर्टेंट है, O N A N, O N मतलब oil natural, air natural, N मतलब या, यानी ट्रांसफार्मर का ऑयल का दो काम होता है, एक काम है इसको इंसुलेशन देना, दूसरा काम है कूलिंग करना। मैक्सिमम एम्बिएंट टेम्परेचर भी लिखा जाता है, ऑयल टेम्परेचर कितना राइज होगा वो भी लिखा जाता है, वाइंडिंग टेम्परेचर राइज उसका भी डाटा होता है नेम प्लेट में। टोटल ट्रांसफार्मर का मास कितना है देखिए 9.75 टन लिखा गया है। और फिर विदाउट ऑयल इसका मास कितना आएगा वो भी लिखा जाता है जनरली नेम प्लेट में। अभी देखिए वो लड़का कंजर्वेटर टैंक के ऊपर काम कर रहा है, उसको पोछा मार रहा है कंजर्वेटर टैंक। देखिए कंजर्वेटर टैंक में हमारा MOG होता है। देखिए मैग्नेटिक ऑयल गॉज, अभी मैग्नेटिक ऑयल गॉज को पोछा मार रहे हैं। मैग्नेटिक ऑयल गॉज यानी ऑयल कितना रहना चाहिए, ऑयल जनरली 30 डिग्री से ऊपर रहना चाहिए, लेकिन यहाँ पे देखिए 20 के आसपास है ऑयल, यानी हमारा कंजर्वेटर टैंक का थोड़ा ऑयल कम हो गया है, तो हमको ये थोड़ा ऑयल टॉपअप करना पड़ेगा। इसको हम ऑयल टॉपअप करेंगे, हम इसको नोट कर देते हैं कि इसको ऑयल टॉपअप करना पड़ेगा। ये देखिए कंजर्वेटर टैंक के पास देखिए एक्सप्लोजन वेंट, अगर कोई शॉर्ट सर्किट होगा तो यहाँ से जितना सारा एक्सप्लोजन सब यहाँ से निकल जाएगा, गैस वगैरह सब यहाँ से निकल जाएगा। इसको बोलते हैं एक्सप्लोजन वेंट।
इसके साइड में अभी देखिए पोछा मार रहे हैं, और केबल को वो है न्यूट्रल ग्राउंडिंग का जो केबल है वो है। अभी ये आ गया हमारा Buchloz relay. देखिए Buchholz relay, top float bottom float, दो टाइप का ये प्रोटेक्शन देता है। अगर कोई इंटरनल प्रॉब्लम आएगा तो Buchloz ऑपरेट होगा पहले। टेम्परेचर आएगा तो वाइंडिंग टेम्परेचर और ऑयल टेम्परेचर काम करेगा, लेकिन कोई इंटरनल शॉर्ट सर्किट हो गया तो ये Buchloz relay ही प्रोटेक्शन दिलाएगा। अभी हम जो काम करने जा रहे हैं वो देखिए, ऑयल का हम टेस्ट करेंगे। ऑयल का BDV वैल्यू टेस्ट करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ब्रेकडाउन वोल्टेज ऑयल का हमेशा 28 से 28 केवी से ज़्यादा होना चाहिए। तो हम इसको लेके टेस्ट करेंगे ऑयल का ब्रेकडाउन वैल्यू कितना है। इसको टेस्ट करने के लिए हमको एक इसको वन लीटर के आसपास ऑयल निकालना पड़ेगा। तो जनरली ऑयल का ड्रेन वाल्व जहाँ होता है आप उधर से ऑयल को निकाल सकते हैं थोड़ा बहुत। और आपको क्लीन जार लाना पड़ेगा, बिल्कुल क्लीन जार, क्योंकि कोई फॉरेन पार्टिकल अगर ऑयल में चला गया तो फिर ये ऑयल का बीडी वैल्यू जो वो गलत दिखाएगा। इसलिए बिल्कुल क्लीन जार लाना पड़ेगा। उसी जार में हमको ऑयल थोड़ा निकालना पड़ेगा। वन लीटर के आसपास ऑयल निकालिए ड्रेन वाल्व से। फिर इसको लेके हम जाएंगे टेस्टिंग लैब को, इसको देना पड़ेगा, वहाँ पे वो टेस्ट करेंगे ब्रेकडाउन वोल्टेज क्या आता है, फिर उसको पता चलेगा। अभी देखिए हल्के हाथों से पूरा ऑयल को हाथ भी हाथ भी साफ रखना पड़ेगा, नहीं तो हाथ का मटेरियल अगर ऑयल में चला जाएगा तो भी ऑयल ख़राब हो जाएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको ध्यान से करना है। फॉरेन पार्टिकल बिल्कुल फॉरेन पार्टिकल है, एयर भी इसका संस्पर्श में नहीं आना चाहिए। एयर ज़्यादा एयर के संस्पर्श में आ गया, एयर का कांटेक्ट में आ गया तो भी ऑयल ख़राब हो जाएगा। ऑयल का कलर से पता चल रहा है कि ऑयल अच्छा है, ऑयल इतना ख़राब नहीं हुआ है। और इसका देखिए ऑयल जितना पतला होना चाहिए उतना पतला है, जितना हमको दिखाई दे रहा है आँख से। ऑयल का हम बहुत सारे बहुत सारे टेस्ट करते हैं जनरली, लेकिन transformer मेंटेनेंस के दौरान आप सिर्फ ऑयल का बीडी वैल्यू चेक कीजिए। ऑयल टेस्टिंग का एक्चुअली बहुत सारे, क्योंकि ऑयल में ज़्यादा मॉइस्चर आ जाएगा। मॉइस्चर कहाँ से आता है? देखिए वो जो Silicagel ब्रीदर है, ब्रीदर के जरिए, ब्रीदर मतलब ट्रांसफार्मर ब्रीदिंग करता है, तो उसका ऑयल लेवल अगर ठंडा मौसम है तो ऑयल लेवल डाउन हो जाएगा, अगर गर्मी का मौसम है तो ऑयल लेवल राइज करेगा। इसके हिसाब से वो अप डाउन होता रहेगा ऑयल। तो ब्रीदर से वो उसका अंदर एयर जाएगा, ट्रांसफार्मर से ऑयल, ट्रांसफार्मर से एयर निकलेगा, फिर ब्रीदर से निकलेगा। इसलिए वहाँ पे दिया जाता है Silicagel. तो जो भी सब एटमॉस्फेयर एयर एयर आएगा वो Silicagel के थ्रू अंदर जाएगा, अंदर का एयर जो बाहर जाएगा वो Silicagel के थ्रू बाहर जाएगा। तो टोटल मॉइस्चर को वो पकड़ लेगा Silicagel. तो ट्रांसफार्मर के अंदर कोई भी मॉइस्चर नहीं जाएगा। ये उसका मेन फंक्शन है Silicagel का। तो अभी हमारा एक लीटर ऑयल हमने ले लिया, तो इसको हम भेज देंगे टेस्टिंग लैब में भेज देंगे, जहाँ पे ऑयल टेस्टिंग होता है वहाँ पे भेज देंगे। फिर उसका रीडिंग वो हम नोट करेंगे। अगर रीडिंग कुछ ख़राब आया तो फिर दोबारा फिर इसको टेस्ट करेंगे। अगर सेकेंड टाइम भी ख़राब आ गया तो मतलब ऑयल ख़राब है, ट्रांसफार्मर को फिर हम ऑयल को चेंज करेंगे, नहीं तो इसको ओवरऑलिंग के लिए भेज देंगे। अभी ये O T I W T I उसको मार्शलिंग बॉक्स को खोल के ये टाइटनेस चेक कर ले अंदर, ये काम हो गया O T I W T I का। अभी देखिए Silicagel को थोड़ा पोछा मार रहे हैं, Silicagel का कंडीशन भी सही है, ब्लू कलर यानी Silicagel सही है। अगर एयर कांटेक्ट में आ जाएगा, मॉइस्चर कांटेक्ट में आ जाएगा तो ये वाला पिंक कलर का हो जाएगा। ट्रांसफार्मर हम चारों तरफ से इसको पोछा मार लिए, लेकिन कहीं पे भी कुछ हमको लीकेज, ऑयल लीकेज कहीं पे कुछ नहीं मिला, पूरा ड्राई था ट्रांसफार्मर, चारों तरफ से पूरा ड्राई है, कहीं पे भी ए, कहीं पे भी ऑयल लीकेज का पता नहीं चला। और ये देखिए कंजर्वेटर टैंक का इस साइड में भी एक ऑयल इंडिकेटर रहता है, आप वहाँ से भी देख सकते हैं ऑयल लेवल कितना है। ये कंजर्वेटर टैंक के सामने ये आ गया, अभी Buchloz relay आ गया, एक्सप्लोजन वेंट। ये पूरा हमने ट्रांसफार्मर का अच्छे तरह से तरीके से इसको क्लीनिंग किया है, पूरा हर एक पार्ट को हाथ से पोछा लगाया है कॉटन वेस्ट के ज़रिए। अभी ये देखिए L V side, H V side. अभी हम क्या करेंगे, एक इम्पोर्टेंट चीज़ है, बाहर से तो कहीं पे ही पता नहीं चल रहा है कि ऑयल लीकेज हुआ है कि नहीं, लेकिन अंदर से ऑयल लीकेज हो सकता है। हमने जो पॉइंट लिखा था एल वी साइड या एच वी साइड बुशिंग से भी ऑयल लीकेज हो सकता है। अगर बुशिंग लूज हो तो वहाँ से भी ऑयल लीकेज हो सकता है। तो हमको क्या करना पड़ेगा, उसको भी खोल के देखना पड़ेगा। High voltage bushing and low voltage जो बुशिंग है उसको हम खोल के देखेंगे कि वहाँ पे ऑयल लीकेज हुआ है कि नहीं हुआ है। इसका H B side and L B side खोलने के बाद हम इसका ऑयल लीकेज तो चेक करेंगे, कहीं पे ऑयल लीकेज हुआ है कि नहीं उसको चेक करेंगे। बुशिंग डैमेज हो गया तो उसको अब भी हम देख सकते हैं। उसके अलावा भी जो मेन चीज़ है वो है मेगर का वैल्यू, IR वैल्यू इसका कितना आ रहा है वो भी चेक करेंगे। हाई वोल्टेज से अर्थ के साथ और हाई वोल्टेज से लो वोल्टेज के साथ हम इसको IR वैल्यू चेक करेंगे। तो अभी हमने इसको कवर को अभी खोलेंगे, देखते हैं अंदर कैसा कंडीशन में है, लीकेज हुआ है कि नहीं हुआ है, देखते हैं। अभी देखिए हाई वोल्टेज साइड खोला है, बुशिंग पूरा ओके है, कहीं पे भी कुछ ऑयल लीकेज दिखाई नहीं दे रहा है। दोस्तों बुशिंग को टच करने से पहले या मेगर करने से पहले आप थोड़ा इंश्योर कर लें कि ये भी पूरी तरह से डिस्चार्ज हो। तो क्या करेंगे हम, हम डिस्चार्ज रॉड लगाएंगे। डिस्चार्ज रॉड का दूसरा एंड देखिए अर्थ पे लगाए हैं और इसका हर एक पॉइंट पे हम इसको टच करेंगे डिस्चार्ज रॉड लेके। आर वाई बी तीनों ऐसे हम इसको टच कर लेंगे। अगर स्पार्क वगैरह हो गया तो जान लीजिए कि यहाँ पे चार्ज था। दोस्तों सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है सेफ्टी। आप 100% श्योर हो तब भी आप ये डिस्चार्ज रॉड का यूज करें, आपके लिए भी अच्छा है और आपका पार्टनर कंपनी के लिए सबके लिए भी अच्छा है। तो अभी लो वोल्टेज साइड भी हम खोल रहे हैं, उसका भी हम थोड़ा इंस्पेक्शन करेंगे, ऑयल लीकेज हुआ है कि नहीं हुआ है। ज़्यादातर ऑयल लीकेज होता है बुशिंग का वजह से, अगर बुशिंग ऑयल सील कट गया होगा तो वहाँ से ऑयल लीकेज होता है। ये वाला पूरा सही दिखाई दे रहा है, फिर भी हम इसको थोड़ा डिस्चार्ज रॉड लगा के इसको हम डिस्चार्ज कर लेंगे, अर्थ रॉड लगा के। तो देखिए सेकेंडरी साइड को हम कैसे डिस्चार्ज कर रहे हैं, आर अर्थ रॉड लगा के हर एक पॉइंट में इसको हम टच कर रहे हैं। आर वाई बी तीनों पॉइंट में हमने इसको टच करेंगे, फिर ये पूरी तरह से डिस्चार्ज हो जाएगा। थोड़ा बहुत चार्ज होगा वो भी डिस्चार्ज हो जाएगा। तो उस ये कंप्लीट होने के बाद हम क्या करेंगे, प्राइमरी साइड से अर्थ के साथ मेगर करेंगे, मेगर वैल्यू को हम नोट करेंगे। उसके बाद प्राइमरी टू सेकेंडरी भी हम मेगर करेंगे, तीनों पॉइंट से अर्थ के साथ मेगर करेंगे। यहाँ पे ये जो न्यूट्रल पॉइंट है ये पूरा ग्राउंड के साथ लगा हुआ है, इसीलिए हम इसको आज ए ग्राउंड काउंट करके इसको हम कंसिडर करके ये मेगर कर रहे हैं। तो देखिए पहला जो वैल्यू आ रहा है कितना आ रहा है, देखिए 4000 मेगा ओम आ गया अर्थ के साथ वैल्यू, बहुत ज़्यादा बहुत अच्छा वैल्यू है, इसको कहेंगे 4000 मेगा ओम, यानी बोलेंगे 4 गीगा ओम आप बोल सकते हैं इसको, 4 जी ओम।
सेकेंड पॉइंट के साथ भी आ गया फोर थाउजेंड मेगा ओम और लास्ट वाले के साथ भी आ रहा है फोर थाउजेंड मेगा ओम। इसको हमने सेटिंग किया है थाउजेंड वोल्ट के साथ, इसको हम मेगर कर रहे हैं। अभी हम प्राइमरी टू सेकेंडरी मेगर करेंगे। इसका भी मेगर वैल्यू सही आ रहा है, primary to secondary megger value सही आ रहा है। आप चाहे तो प्राइमरी टू अर्थ भी मेगर कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको जो न्यूट्रल पॉइंट है, न्यूट्रल केबल को आपको खोलना पड़ेगा। खोल के आप अर्थ के साथ प्राइमरी मेगर कर सकते हैं। अगर सबका वैल्यू सही आ रहा है तो मतलब ट्रांसफार्मर सही है। तो जनरली ये ट्रांसफार्मर चार्ज में था तो ये मेगर वैल्यू हमेशा सही आएगा, ज़्यादातर प्रॉब्लम आएगा हमारा BDV वैल्यू में। और तो मोटा मोटी हमने देख लिया ट्रांसफार्मर का मेंटेनेंस कैसे करते हैं और इसका IR वैल्यू कैसे निकालते हैं, इसका Safety procedure क्या फॉलो किया जाता है, कौन सा पार्ट को क्या बोलते हैं और पार्ट्स का क्या क्या यूज होता है, ये सब हमने आज डिटेल स्टडी किया। तो होप आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो फाइनली हम क्या कर रहे हैं, अभी इसको दोबारा से जो खोला था उसको हम लगा रहे हैं। ट्रांसफार्मर हो जाने के बाद हम एलबी साइड का ब्रेकर का मेंटेनेंस करेंगे।